दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्टडी जोन पर दोस्तो राजस्थान के युवाओं को एक जूट आने की बहुत ही ज़्यादा जरूरत हो चुकी है अगर दोस्तो उमिदवार एक जूट नहीं आएंगे तो इसी तरह यहाँ पर जो है कमपनिया और सरकारे उमिदवारों के भरसे को तोड़ते रहेंगी और उनकी मेहनत को बरबाद करते रहेंगी दोस्तो सीधा सीधा आप परसानलिया सुन सकते हैं कि जिस भरती को लेकर उमिदवार तयारी करते हैं कई सालों तक दोस्तो उस भरती के अंदर लीक होता है और सारे रिपोर्ट सोपे जाने के बाद भी अभी तक सरकार की तरफ से और एजिंसिया की तरफ से दोस्तो कोई र पालिक पाएगे उसमें 89 कोस्टन जो है यहां पर जो है मैच कर रहे थे पर दोस्तो सरकार ने अभी तक उमिदवारों को सिरिफ जूटा आसिवासन ही दिया है दोस्तो मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं और इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तो क्योंकि सरकारे और एज जूट आना पड़ेगा और सरकार के खिलाफ मोर्चा भी यहां पर खोलना पड़ेगा तो सारी इंफॉर्मेशन दोस्तो मैं आप सभी को देने वाला हूं क्योंकि SOG की रिपोर्ट में साप साप या बता दिया गया है कि इस भरती के अंदर धांदली हुई है पर दोस्तो अ सारी इंफॉर्मेशन मैं आप सभी को देने वाला हूं और आप सभी एक संगठन जरूर बनाए क्योंकि इस भरती को निरस्ट करवाने के लिए घराओ करना बहुत ही ज़्यादा जरूर है दोस्तो सारे इंफॉर्मेशन मैं आप सभी को step by step देने वाला हूं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भरत बेनेवाल सर की तरफ से लगतार यह परियास की गई है कि कॉमुनिटी हिल्ट आफिसर की वैकेंसी को लेकर जल से जल जो है यहाँ पर इसे रोक किया जाए और नई एक्जाम डेट जारी किया जाए यानि कि दोस्तों रद करने को लेकर यहाँ पर जो है उन्होंने हर एक जगा यहाँ पर विग्यापन सोपा और देख सकते हैं कि असोग गहलोत सर को भी उन्होंने यह विग्यापन सोपा है और उनके तरफ से यह आसिवासन दिया गया है कि अगर इसके अंदर धांदली हुई है तो इसे करमचारी चैन बोड को रद करना होगा और निव डेट भी यहाँ पर जारी करनी होगी जिसको लेकर दोस्तों दिख सकते हैं कि कल सुनवाई है और कोट ने भी यह आदेश दिया था कि जल से जल करमचारी चैन बोड को रिपोर्ट सौपे क्योंकि उस पर जो कोट की करवाई है वो यहाँ पर आगे हो सके और दोस्तों कल जो है निडने आने के पूरे चांजस है उमिदवारों के फेवर में क्योंकि एसो जी रिपोर्ट में साप साप यह का चुकी है कि इसके अंदर धांदरी हुई थी और जो नेडने है वो करमचारी चैन बोड को लेना है दोस्तों कल इसकी हीरिंग भी है सारी अब्जर्ट मैं आप सभी को देने वाला हूं दोस्तों फिर आप जल्द ही पेपर निरस्त करेगा और जल्द ही परिच्छा की नई तीथी जारी करेगा एलान ऐसा जिसमें की पढ़ने वाले अव्यर्थियों को नियाए हो सके साथियों हमें हिम्मत नहीं हारनी है यह लड़ाई बहुत बड़ी है अब तक यहाँ पर बहुत से पेपर लीक हुए हैं और लोगों ने खुब आंदुलन भी किया है लेकिन एक भी पेपर जो है जो पेपर है वो यहाँ पर निरस्त नहीं किया है इसलिए यहाँ पर एक ज अब हीरिंग में दोस्तो उनकी दलीले क्या रहती है और यहां पर उनने यह संदेशा भी कर दिया है कि कई सारे पेपर लिख हुए हैं यहां पर जो है रायस्थान के अंदर पर एक भी पेपर को निरस्त नहीं किया गया है पर दोस्तो अगर हमारी यूनिटी रहती है तो कॉम से जो बताया गया है कि पत्र में लिखे हुए जो बोड ने जो report स इसमें 122 प्रस्ट में से यहां पर 89 प्रस्ट जो है वहां पर मिल रहे थे यहां पर रिपोर्ट में मिल रहे थे जिसमें कि 89 मिल रहे थे जो यहां पर जो परिक्षा दोबारा करवाने को लेकर पेपर लीक को लेकर लेकर निरस्त और यहां पर अपने सत्पर के लिए यहां प कोई नई यहाँ पर जो है update नहीं आ पाई है जिसमें किते हैं कोई नीड़े नहीं आया है SOG ने 6 अवियरतियों को बुला कर पूस्ताज भी की है और उनके mobile को जाचा भी है दोस्तों यहाँ पर उनके mobile को जाचा भी है जिसमें की paper link को लेकर social media पर और विभिन माध्यम से जहां पर जो है जो विभिन माध्यम से इन चीज़ों को फैलाया गया था और यहां पर जो है हलात यह थी थी थे कि दोस्तों उनके मैसेज को भी यहां पर जो है जो उनके जो मैसेज थे दोस्तों तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि उनके तर अब दोस्तों बात है कि यह बोर्ड एक्जाम दुबारा कराएगी या नहीं कराएजाएगी यह चीज को लेकर अगर दोस्तों कल तक बोर्ड का कोई असपश्ट जवाब नहीं आता है तो फिर से एक बार बहुत ही बड़ा आंदोलन आप सभी को देखने को मिलेगा और आप स आप सभी को अपनी यूनिटी बना कर रखनी है क्योंकि बिना यूनिटी के दोस्तों आप सभी को यहां पर कुछ भी नहीं होने वाला है जिसमें कि मैं आप सभी को बताने वाला हूं जिसमें कि आप देख सकते हैं कि आप उनके तरफ से क्या बताय गया है कि CHO पेपर लेक पर चिठी जो है ऐसो जी ने सौब दी है और इसको लेकर कल जो है यह बाते जो है यह जो रिपोर्ट है यह सारी यहां पर जो है कोट के अंदर हाई कोट के अंदर पेस की जाएगी जिसमें कि आप देख सकते हैं कि कुछ उमिदवारों का इसके रिगार्डिंग क्या कमेंट है पेपर का मिलना तो आपने पहले ही ही कहा था और SOG ने भी पेपर में मिल गया लेकिन जाच का क्या हुआ यहाँ पर अपरोधी कौन कौन है यहाँ पर दोस्तो अपरादी को भी यहाँ पर ढूणना बहुत जरूरी है क्योंकि उन सभी के काथिर ही यहाँ पर कुछ अवियर्तियों के काथिर ही यहाँ पर हजारों उमिद्वारों को लाखों उमिद्वारों को काफी परसानिया यहाँ परसानी पढ़ती है अब दोस्तों यहाँ पर एक और कमेंट है जिसमें कि आप देख सकते हैं किया बताया गया है, अब तक तो अपरादियों के नाम थे, पर दोस्तों अब जो है, यहाँ पर उमिदवारों को नई डेट का इंतजार, एकजाम होगा या नहीं होगा, या चाहना चाहते हैं, और क्योंकि यहाँ पर क्योंकि वो वापस से पेपर आउट भी कर सकते हैं, दोस्तों यहाँ पर यह चीज कहना भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जो एक बार पेपर आउट कर सकता है, वहाँ पर वो दो बार भी पेपर आउट हो सकता है, तो इन चीजों को जोड़कर एक अच्छी संगठन बनाकर पेपर लीग के मामले को लेकर बहुत ही संगीना से यहाँ पर आयोग को काम करना पड़ेगा तब जाकर रायस्थान के अंदर पेपर लीग की जो मामले है वो यहाँ पर कम होंगे तो दोस्तो आप सभी को क्या लगता है करमचारी चेन बोड क्या चाहती है आप कमेंट करकर जरूर बताए और जो भी अपडेट पेपर लिख मामले को लेकर होगी आप तक जरूर सेर की जाएगे तो फिर मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में तब दोस्तो जाहें दे